Hey guys, welcome back to another video. तो आज के वीडियो में हम देखने वाले S E R P stats. So basically ये वेबसाइट करता क्या है, जैसे कि आप नाम से समझ में आ रहा है, एस ई आर पी मतलब search engine result page, stats मतलब स्टैटिक्स। सो, कोई भी सर्च इंजन रिलेटेड पेज का वेबसाइट जो रहेगा उसका वो स्टैट्स बताएगा। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली ये वेबसाइट खोल देनी है। तो यहाँ पे हमने सब डोमेन सेलेक्ट करके रखा है और यहाँ पर आप दूसरे, अगर आपको रूट डोमेन चेक करना है, यू आर एल देखना है, यू आर एल प्रीफिक्स देखना है, कीवर्ड देखना है, तो आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल हम विद सब डोमेन के साथ कंटिन्यू करते हैं। इधर आपको खाली आपका डोमेन जो है वो पेस्ट कर देना है और जस्ट सर्च पे आपको क्लिक कर लेना है यहाँ पर। और सर्च करने के बाद कुछ इस तरीके का दिख जाएगा आपको ओवरव्यू, जो आपको एस ई ए विजिबिलिटी बता देगा उस वेबसाइट की, सर्च इंजन ट्रैफिक बता देगा, ऑर्गेनिक कीवर्ड्स बता देगा और पी पी सी मतलब जो भी गूगल पे ऐड रन हो रहा होगा वो बता देगा। यहाँ पे आप अपना वेबसाइट भी डाल सकते हो या फिर आपके कॉम्पिटिटर का वेबसाइट डाल सकते हो आइडिया लेने के लिए। तो ये अगर आपने समझो आपके वेबसाइट डाला है तो ये ऑर्गेनिक कीवर्ड जो पता चल रहा है, ये आपका वेबसाइट कौन से कौन से कीवर्ड्स के लिए रैंक कर रहा है वो पता चल जाता है। कॉम्पिटिटर का देख रहे हो तो कॉम्पिटिटर कौन से कौन से कीवर्ड्स के लिए रैंक कर रहा है वो पता चल जाता है। फिर एड्स कौन से कौन से कीवर्ड्स पे एड्स चल रहा है वो पता चलेगा इस पैनल में। इसके बाद कीवर्ड पोजीशन डिस्ट्रीब्यूशन है जो ये आपको बता देगा कि आपके जो सेवनटीन कीवर्ड्स है इक्यावन से हंड्रेड पोजीशन के बीच में रैंक कर रहे हैं, इक्कीस से फिफ्टी फिफ्टी जो कीवर्ड्स है वो सौ टॉप सिक्स में रैंक कर रहे हैं। The top six keyword जो है टॉप सिक्स कीवर्ड जो है वो इक्कीस से फिफ्टी के बीच में रेंज में रैंक कर रहे हैं और जो एक कीवर्ड जो है वो इलेवन से ट्वेंटी पोजीशन में रैंक कर रहा है। ये आपको ऐसा कीवर्ड डिस्ट्रीब्यूशन बता देता है। फिर इसके बाद आपका सब डोमेन जो है वो बता देगा कि जैसे कि कितने कीवर्ड्स के लिए रैंक करो वो भी पता चल जाएगा आपको। आपके टॉप पेजेस कौन से कौन से सबसे ज़्यादा ट्रैफिक जो आ रहा है वो पता चल जाएगा। फिर इसके बाद कॉम्पिटिटर इन ऑर्गेनिक सर्च आपको पता चल जाएगा कि आपका वेबसाइट बाईस कीवर्ड्स के लिए है तो आपके कॉम्पिटिटर का पच्चीस कीवर्ड्स पे, जैसे कि और नीचे जा रहे हैं तो आप देख पा रहे हो दो सौ सत्तासी कीवर्ड्स के लिए भी रैंक कर रहे हैं बहुत सारे वेबसाइट। फिर यहाँ पे देखो one thousand two hundred sixty eight keywords के लिए, ये जैसे कि आप देख रहे हो सिक्स थाउजेंड, ऐसे मतलब बहुत सारे आप पता चल जाएगा कि कॉम्पिटिटर कौन से कौन से कीवर्ड्स के लिए रैंक कर रहा है। आप अपने कॉम्पिटिटर को एनालाइज करके उससे बेहतर seo कर सकते हो। फिर इसके बाद एक कॉम्पिटिटर ग्राफ में आपको पता चल जाता है। सो आपको कॉम्पिटिटर ग्राफ में पता चल जाता है कि जैसे कि आप यहाँ पे होवर लाओगे तो आपका जो डोमेन है बाईस कीवर्ड्स के लिए रैंक कर रहा है, इसकी विजिबिलिटी क्या है जीरो, ये पता चल रहा है। और ये आपका वेबसाइट आ जाएगा यहाँ पे। और अपने कॉम्पिटिटर के वेबसाइट पे जैसे आप होवर करोगे पता चल जाएगा कि ये नाइन एटी टू कीवर्ड्स के लिए रैंक कर रहा है। ये जो ग्राफ फॉर्मेट बेसिकली ये ग्राफ फॉर्मेट में आपको दिया गया है। कॉम्पिटिटर का अगर कोई ऐड चला है तो वो पता चल जाएगा आपको, एड एग्जाम्पल दिख जाएंगे उसके, बैकलिंक्स दिख जाएंगे उसके, बैकलिंक्स के ओवरव्यू जैसे कि कितने रेफरिंग डोमेन है, रेफरिंग पेजेस कितने हैं, टोटल इंडेक्स कितने हैं फोर फाइव पॉइंट फोर के जैसे कि बता रहा है, लिंक डोमेन कितने हैं, आउटबाउंड लिंक्स कितने हैं, यूनिक आउटबाउंड लिंक्स कितने हैं, फॉलो नो फॉलो लिंक्स कितने हैं, रेफरिंग आईपीस कितने हैं, रेफरिंग सबनेट्स कितने हैं, ऐसा सारा आपको सब पता चल। तो जैसे कि हमने ओवरव्यू देख लिया, तो आज के वीडियो में इतने था। कल के पार्ट में हम देखने वाले ये डोमेन एनालिसिस का सारा पार्ट्स, फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे यूआरएल एनालिसिस के सारे पार्ट्स, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे keyword research और उसके सारे पार्ट जैसे कि S E O research, P P C research, content marketing, S E R P analysis, फिर इसके बाद बैकलिंक एनालिसिस उसके नेक्स्ट वीडियो में। तो ऐसे सारे एपिसोड्स बनेंगे इनके। सो स्टे ट्यून्ड, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे वीडियोस मैं डेली लाता रहता हूँ। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कल जो कल का जो पार्ट डालूँ वो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाए। So thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।